नमस्कार, <clears throat> GCT के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं MUKESH BHAKAR आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। तो आज का अपना टॉपिक है GAUSS का डाइवर्जेंस प्रमेय, GAUSS DIVERGENCE THEOREM। तो GAUSS के बारे में आपने नाम सुना होगा, और GAUSS है उसका जो सूत्र था phi equal to Q upon epsilon naught या फिर phi equal to summation Q upon epsilon, उसको मत लिख देना, क्योंकि ये जो है GAUSS की DIVERGENCE THEOREM है। और GAUSS की DIVERGENCE THEOREM है उसमें GAUSS ने क्या बताया कि एक कोई सदिश क्षेत्र है, उसमें एक आयतन से परिबद्ध आयतन है जो कि एक पृष्ठ एस से परिबद्ध है, और उसमें से जो निर्गत कुल फ्लक्स है सभी के जो क्षेत्रफल अल्पांश है उस फ्लक्स से निर्गत क्षेत्रफल अल्पांशों के योग के बराबर होता है। और उसके द्वारा उसने एक व्यंजक भी प्राप्त किया, और वे व्यंजक है आपके जो BSc फर्स्ट ईयर की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक है बुक या फिर ए, कोई दूसरी बुक है, उनमें भी इनका अच्छा महत्व है। महत्व का मतलब जानते हो आप? महत्व का अर्थ ये है कि ये जो GAUSS की DIVERGENCE THEOREM है वो आगे आपके लगभग चैप्टर्स में आएगी। सीधा नाम लिखा होगा कि ये GAUSS की DIVERGENCE THEOREM के अकॉर्डिंग इसका मान ये होता है, तो आपको पता होना चाहिए कि भाई GAUSS की DIVERGENCE THEOREM क्या है। और वैसे इंपॉर्टेंट भी है, यदि अपने फर्स्ट के जो टेन क्वेश्चन होते हैं उनमें से आने की पूरी पूरी उम्मीद है, इंपॉर्टेंट है। तो करते हैं क्लास स्टार्ट अपनी। तो GAUSS ने, मैंने भी आपको बताया कि जो कुल फ्लक्स है उसका मान क्या होता है, अलग-अलग जो फ्लक्स है उनके योग के बराबर होता है, जिसको मैं क्या लिखूंगा कि whole of, whole of integration A dot D A, ठीक है, ये है क्या कुल फ्लक्स का मान, ठीक है। किसी क्षेत्रफल अल्प, जो पृष्ठ है उससे निर्गत कुल फ्लक्स का मान है A vector dot D A vector. तो अब है सभी जो उस पृष्ठ से निर्गत कुल फ्लक्स है उन अल्पांशों से निर्गत फ्लक्सों के योग के बराबर होता है। तो अब जो है ये किसके बराबर होगा, अल्पांशों के निर्गत, अल्पांश से निर्गत फ्लक्सों के योग, अल्पांश से निर्गत फ्लक्सों के योग के बराबर होता है। तो इसको मैं क्या लिखूंगा, ये तो हो गया कुल फ्लक्स, और दूसरे वाला क्या हो जाएगा, whole of integration किसके सापेक्ष कर रहे हैं, पृष्ठ के सापेक्ष कर रहे हैं। और इसमें क्या बोल रहा है कि समस्त जो सभी के योग के बराबर होता है, तो उसके लिए क्या आ जाएगा, समीशन। और ये हो गया पृष्ठ एस। अब क्या है, निर्गत, अल्पांश निर्गत अलग अलग जो क्या है फ्लक्सों के योग के बराबर होता है, तो फ्लक्सों का मान कितना हो जाएगा, यहां से, यहां से मान हो जाएगा A I dot D A I vector. बस ये है आपके जो मान है वो हमारे पास में ये प्राप्त हो रहा है। इसको नंबर दे दो समीकरण नंबर एक। अब सबसे पहले इसकी थ्योरी लिखनी है, ऐसे नहीं कि भाई आप सीधा यहाँ पे पहुंच जाओ, उससे पहले जो मैंने आपको भी बताया था, तो थ्योरी क्या होगी कि किसी सदिश क्षेत्र, सदिश क्षेत्र ए वेक्टर में एक आयतन, आयतन लेंगे जो कि किससे परिबद्ध रहेगा, किसी पृष्ठ एस से परिबद्ध रहेगा। तो ए है उसमें क्या है, एक आयतन, सदिश क्षेत्र ए में एक आयतन वी जो कि किससे परिबद्ध है। हाँ, इसमें यहाँ पे एक ध्यान रखना कि ये जो सदिश क्षेत्र है, सदिश क्षेत्र ए में एक आयतन वी अपने जो पृष्ठ है उसको आप काल्पनिक मान मानोगे, काल्पनिक, काल्पनिक ही मानना है। आयतन वी एक काल्पनिक बंद पृष्ठ क्या हो जाएगा, एस, काल्पनिक बंद पृष्ठ एस से, एस द्वारा परिबद्ध, परिबद्ध नहीं लिखा द्वारा परिबद्ध है। तो ये तो हो गया परिबद्ध वाला, ठीक है। अब हमें क्या बताना है कि अब ये जो थ्योरी लिखनी है, और ये जो थ्योरी है वो क्या होगी कि इसमें, हाँ एक चीज ये भी है कि इसमें अनेक षट फलक पाए जाते हैं, जो आयतन वी है उसमें अनेक षट फलक होते हैं। तो ये जो आयतन है, ये पृष्ठ है, इस पृष्ठ से निर्गत तो कुल फ्लक्स, फ्लक्सों का मान क्या होगा, अल्पांश से निर्गत फ्लक्सों के योग के तुल्य होगा। बस ये जो थ्योरी है बस यही है। हाँ, इसमें एक लाइन और लिखना भूल गए, जिसमें आप ये लिख सकते हो कि कोई भी जो क्षेत्रफल अल्पांश ले रहे हैं उसमें अनेक षट फलक पाए जाते हैं और उन षट फलकों में जो कुल योग है वो किसके हो गए, उन प्रत्येक के योग के तुल्य होगा कुल फ्लक्स का मान, जिसको मैं क्या लिखूंगा, ये वाला, इसको नंबर दे दिया समीकरण नंबर एक। अब नेक्स्ट देखो आप, लेकिन जो ये आयतन फ्लक्स है, आयतन से अल्पांश से निर्गत, लेकिन जो अल्पांश है उससे निर्गत जो फ्लक्स का मान है वो एक डेरिवेशन है इस GAUSS की थ्योरम में, उससे पहले एक डेरिवेशन है जिसमें हमने ये व्यंजक प्राप्त किया था, बस उसी के अकॉर्डिंग ये बताना है। लेकिन अल्पांश किसी आयतन अल्पांश से निर्गत फ्लक्स का मान क्या होगा भाई, whole of integration S A I D A I equal to हो जाएगा ये del dot A I D V I. ये है क्या, किसी आयतन अल्पांश से निर्गत फ्लक्स का मान। तो अब है इसको नंबर दे दो आप समीकरण नंबर दो। तो यहां से हम क्या करेंगे, इस समीकरण का मान इसमें रखेंगे, समीकरण दो का मान समीकरण एक में रखेंगे। तो समीकरण नंबर दो का मान एक में रखने पर, अब दो का मान एक में रखेंगे तो ये कितना हो जाएगा, whole of integration S A vector dot D A vector equal to क्या हो जाएगा, समेशन, और ये मान हो गया del dot A I D V I. ठीक है, अब यहां से क्या करना है, डी वी आई का मान अत्यल्प है, जो आयतन है अत्यल्प होने पर D V I equal to tends to zero करने पर, तो जीरो करेंगे तो ये हम क्या करेंगे, इसका समाकलन कर देंगे। तो इसको मैं लिखूंगा whole of integration S A vector dot D A vector equal to क्या हो जाएगा ये integration of del dot A I A D V. ये जो हम यहाँ पे समाकलन हमने यहाँ पे ये किया और जो डी वी आई है उसको क्या माना, अत्यल्प मान लिया। तो देखना आप ये जो समाकलन है वो इस वी के सापेक्ष हो रहा है। तो अब है इसको मैं क्या लिख सकता हूं, ये हमारे पास में GUASS की DIVERGENCE THEOREM है वो प्राप्त हो चुकी है। अब इसको केवल व्यंजक रूप में लिखना है, थ्योरी लिखनी है इसकी। तो क्या लिखूंगा मैं कि किसी बिंदु, बिंदु सदिश कौन सा है, ए वेक्टर। यहां पे बिंदु सदिश की बात करें तो बिंदु सदिश कौन सा है, ए वेक्टर है यहाँ पे। तो किसी बिंदु के पृष्ठ, बिंदु का ये पृष्ठ हो गया ऐसे। अरे बस ये जो लिखी हुई है उसको आपको हिंदी में लिखना है। यहां पे क्या लिखा हुआ है, ए डॉट डी ए, और यहां पे है ये पृष्ठ। तो क्या लिखूंगा, किसी बिंदु पर, पृष्ठ पर लिया गया किसी सदिश का, किसी, किसी बिंदु पृष्ठ पर लिया गया किसी सदिश का पृष्ठ समाकलन, किसी सदिश का पृष्ठ समाकल उसके डाइवर्जेंस हो गया ना, ये डेल आ गया, डाइवर्जेंस के आयतन समाकल के तुल्य होता है। इसे ही, इसे ही GAUSS की डाइवर्जेंस प्रमेय कहते हैं। बस यही है आपकी GAUSS की DIVERGENCE THEOREM। अब नेक्स्ट देखो, अब है सदिश क्षेत्र का रेखा समाकलन। सदिश क्षेत्र का रेखा समाकलन। अब सदिश क्षेत्र का रेखा समाकलन करने के लिए हम क्या करेंगे कि कोई सदिश क्षेत्र मान लिया, उसमें है हम ये रेखा ले रहे हैं कि ये ले ली रेखा कोई, जिसमें एक बिंदु P मान लिया, एक बिंदु मान लिया Q। एक कोई सदिश क्षेत्र है उसमें दो बिंदु स्थित है P और Q। इनमें क्या है कि कुछ विस्थापन, अ, लेते हैं, विस्थापन अल्पांश, जिसको नाम दे दिया डी आर वन, यहाँ पे हो गया, ये हो गया डी आर टू और ये हो जाएगा डी आर थ्री, इस प्रकार से। और जो ये सदिश है इसके जस्ट प्रत्येक के मान के लिए इनके लंबवत यहाँ पे ये हो गया सदिश का मान ए वेक्टर है, जो कि प्रत्येक अल्पांश के गुणनफल के साथ में, ठीक है। अब इनसे हमें है जो सदिश रूप है, व्यंजक है, रे-, रेखा समाकलन है, वो हमें बताना है, उसका मान प्राप्त करना है बस, और कुछ भी नहीं करना। तो करते हैं, देखो शुरू।
सबसे पहले देखो इसकी थ्योरी लिखनी है। तो थ्योरी के लिए हम क्या लिखेंगे कि कोई सदिश क्षेत्र है, उसमें कोई दो बिंदु पी व क्यू स्थित है और इस हमने जो रेखा ली है उस रेखा के जो विस्थापन अल्पांश है, विस्थापन अल्पांश एक सरल रेखा, सरल रेखीय मान है, यानी कि एक ले लिया डी आर वन, एक डी आर टू, एक ले लिया डी आर थ्री, और उनके साथ साथ में जो सदिश क्षेत्र है उसका मान कितना दिया हुआ है, वहां पे देखो आप ए दिया हुआ है, ए वेक्टर दिया हुआ है। यदि हम इसकी बात करें तो ए वन वेक्टर हो जाएगा, इसकी बात करें तो ए टू वेक्टर हो जाएगा, इसके साथ बात करें तो ए थ्री वेक्टर इसका मान हो जाएगा। ठीक है, तो लिखते थ्योरी, माना किसी सदिश क्षेत्र है ना, सदिश क्षेत्र ही होगा, तो अरे ये क्या है, सदिश क्षेत्र ही है। तो इस सदिश क्षेत्र में बिंदु कौन कौन से स्थित है, पी व क्यू। तो किसी सदिश क्षेत्र, माना किसी सदिश क्षेत्र में दो बिंदु पी व क्यू स्थित है, ठीक है, तथा इन दोनों बिंदुओं के मध्य रेखा को क्षेत्रफल अल्पांशों, क्षेत्रफल अल्पांशों कौन कौन से हो जाएंगे, D R one, D R two व डी आर थ्री में बांटते हैं। ये हो जाएगा पी, सॉरी हाँ ये यहाँ पे भाई पी कर लेना इसको, ये पी से क्यू है ना, तो पी से क्यू हो तो पी नीचे रहेगा और ये हो जाएगा क्यू। ठीक है, डी टू में बांटते हैं तो ये जो पथ है इनमें क्षेत्रफल पास कम होंगे तो इनका एक सरल रेखा में मान सकते हैं। तो ये जो अब क्षेत्रफल अल्पांश है उनके साथ में क्या होगा, इनका सदिश क्षेत्र, सदिश क्षेत्र क्या है, ए वेक्टर बांटते हैं तो सदिश, तो ये जो मान है कौन सा मान, विस्थापन और उस सदिश, सदिश कहां पर है, वो वाला ए वाला। तो जो ये अल्पांश है कौन कौन से, ये वाले D R one, D R two व डी आर थ्री पर सदिश सदिशों का मान क्रम से ए वन, ए टू व ए थ्री, ए थ्री होगा, ए थ्री का अदिश गुणनफलों का योग क्या होगा भाई कि ये जो है कहां पर है, तो D R one D R two पर सदिशों का ये क्या है, तो ये क्षेत्रफल अल्पांश है, इनको लिख देना क्षेत्रफल अल्पांश पर सदिशों का मान क्रम से A one A two A three का अदिश गुणनफलों का के का गुणनफलों का योग क्या हो जाएगा भाई, योग क्या होगा, योग टोटली मान डब्ल्यू बराबर मान लिया। अब सदिश गुणनफल क्या है यहाँ पे, एक तो सदिश क्षेत्र हो गया ए वेक्टर, और इसके साथ में क्या आएगा डी आर वन वेक्टर, यही होगा। और जब ए टू की बात करूंगा मैं तो ए टू में क्या आएगा डी आर टू, तो इसको मैं लिखूंगा A one vector dot D R one vector plus A two vector dot D R two vector plus A three vector dot D R three vector plus dot dot dot, आगे जो भी मान जितने भी हम व्यंजक लेते हैं उसके अकॉर्डिंग इसका मान हो जाएगा। तो अब है ये क्या है ए वन ए टू, इनके ये तो है सदिश क्षेत्र, ये है इनके क्षेत्रफल अल्पांश। तो क्षेत्रफल अल्पांश और जो ये सदिश क्षेत्र है उन दोनों का गुणनफलों के योग के अदिश गुणनफल है। अदिश गुणनफल जानते हो ना आप, अदिश गुणनफल यानी कि डॉट प्रोडक्ट, डॉट मल्टीपल, और यहाँ पे क्रॉस मल्टीपल होता है तो उसको क्या बोलते हैं हम, सदिश गुणनफल। तो यहां से इस जो मान है A one A two A three dot dot यहाँ पे अनंत तक हम बात करें तो इनका जो योग है उस योग को मैं क्या लिख सकता हूं भाई, अरे योग को मैं क्या लिख सकता हूं, समेशन नहीं लिख सकता क्या, समेशन क्या हो जाएगा, समेशन, समेशन का मतलब क्या होता है, योग ही होता है। अब समेशन कहां से कहां तक होगा, कहां से कहां तक होगा, हमने कहां से कहां तक लिया था मान, पी से क्यू तक लिया था, यानी क्यू से पी तक, ये क्यू से पी तक क्षेत्रफल पास इस तरह से है ना, तो ये क्यू से पी तक, और यहां पे जो मान क्या जाएगा A vector dot D R vector. Clear है भाई इतना, अरे इतना क्लियर है ना। तो अब क्या करना है, अब इसमें क्षेत्रफल अल्पांश उनको अत्यल्प मानना है। अत्यल्प मानेंगे तो उससे क्या होगा, उससे क्या होगा कि तो इसमें हो जाएगा ये D R tends to zero, क्षेत्रफल अल्पांश का मान अत्यल्प हो। तो यहाँ पे क्या होने वाला है भाई, ये जो मान है समीशन का योग है उसको हम किसमें चेंजिंग कर देंगे, समाकलन में, और ये समाकलन में चेंजिंग हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा A vector dot D R vector W बराबर। ये जो मान समीशन है, जब इसमें डी आर जो है क्षेत्रफल अल्पांशों को जीरो मान लिया जाता है, आगे आप जैसे कि आपकी आएगी GAUSS के नियम से अपने समाकल और अवकल रूप, जब वो करेंगे तो उसमें भी इसी टाइप का आएगा एक आपके समीशन, और उसको भी आपको हमेशा समाकलन में चेंज करना है। जब समीशन को समाकलन में चेंज कर दिया जाता है तो उस टाइम ये जो मान है जिसके सापेक्ष हम समाकलन कर रहे हैं, या क्षेत्रफल अल्पांश ले या फिर आयतन अल्पांश ले, तो उसका मान है अत्यल्प करना पड़ता है, यानी कि R D R tends to zero यहाँ पे किया तो हमारे पास में ये जो मान कहाँ से कहाँ तक प्राप्त हो जाएगा भाई, अब ये क्यू से पी तक था तो ये क्यू से पी एंड ये हो गया हमारे पास में व्यंजक प्राप्त। क्लियर है भाई? तो ये जो रेखा समाकलन की बात कर रहे थे हम क्यू से पी तक का, ये इस तरह से आपको व्यंजक प्राप्त करना है। क्लियर हो गया भाई? तो आज के अपने यही दो टॉपिक थे। अब आगे हैं हम पढ़ेंगे GAUSS के नियम से अवकल व समाकल रूप, ठीक है, जो कि होंगे नेक्स्ट क्लास में। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।